नमस्कार, मैं Bhoopendra Pandey Hindi Channel में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन को दबाना ना भूलें ताकि मेरे प्रत्येक वीडियो के अपडेट्स आपको मिलते रहें। मेरे चैनल के बहुत सारे छात्रों की यह डिमांड थी कि मैं assistant professor (हिंदी) के साक्षात्कार के लिए कोई डिटेल्ड वीडियो बनाऊं, तो आज का मेरा यह लेक्चर इसी पर आधारित है कि आप assistant professor (हिंदी) के साक्षात्कार की तैयारी कैसे करें। तो राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा जो असिस्टेंट प्रोफेसर की भर्ती परीक्षा ली जाती है, उसके बाद जो साक्षात्कार होता है वह किस प्रकार का होता है और किस प्रकार के क्वेश्चन लगभग पूछे जाते हैं, उनके ऊपर यह लेक्चर आधारित है और यह मेरे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस पर आधारित है। तो निश्चित रूप से आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, इसलिए आप सबसे मेरा विनम्र अनुरोध है कि आप इसे अंत तक ज़रूर देखें। तो इंटरव्यू या साक्षात्कार क्या होता है? इंटरव्यू को बोलते हैं साक्षात्कार, और एक शब्द होता है पर्सनैलिटी टेस्ट, जिसको बोलते हैं व्यक्तित्व परीक्षण। तो वास्तव में जो इंटरव्यू या पर्सनैलिटी टेस्ट यह होता है कि आपके व्यक्तित्व का परीक्षण किया जाता है कि जिस पद के लिए आपकी भर्ती की जा रही है आपका व्यक्तित्व उसके उपयुक्त है कि नहीं। और जो हमारा व्यक्तित्व होता है वह एक दिन में निर्मित नहीं होता, यह बहुत ही लंबा चलने, बहुत ही लंबी चलने वाली प्रक्रिया है। तो व्यक्तित्व को हम एक दिन में बदल नहीं सकते, तो हमको क्या है, सामान्य बने रहना है, जैसा हमारा व्यक्तित्व है उसी व्यक्तित्व को लेकर हमको इंटरव्यू बोर्ड के सामने उपस्थित होना है। इंटरव्यू के मार्क्स वास्तव में आपके मेरिट को प्रभावित करते हैं, लेकिन जो ज़्यादा डिसाइडिंग जो फैक्टर होता है आपके चयन में, जो ज़्यादा मुख्य भूमिका रिटन एग्जाम का रहता है, लेकिन साक्षात्कार के नंबर भी बहुत ज़्यादा आपके चयन को प्रभावित तो करते हैं, विशेष रूप से मेरिट में जो आपके पोजीशन है उसको बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, जैसे राज्य लोक सेवा आयोग के द्वारा आपका रिटन एग्जाम का जो रिजल्ट डिक्लेयर होता है उसके लगभग एक माह या दो माह के अंदर साक्षात्कार शुरू हो जाता है, ठीक है ना। तो आपको रिजल्ट की तैयारी, रिजल्ट का इंतज़ार नहीं करना है कि मेरा रिजल्ट कब निकलेगा फिर मैं तैयारी शुरू करूँगा। तो जिस जैसे ही आपकी परीक्षा समाप्त हो जाती है, रिटन एग्जाम समाप्त हो जाता है, उसके बाद से आपको साक्षात्कार की तैयारी आपको शुरू कर देनी है। साक्षात्कार मतलब व्यक्तित्व का परीक्षण। तो चलिए हम देखते हैं इसके बाद क्या होता है। जब आप साक्षात्कार के लिए जाएंगे उसके एक दो दिन पहले या फिर साक्षात्कार के दिन, इंटरव्यू के दिन क्या होता है, आपके सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन होता है। और यदि एक होता है अंक सूची जिसको बोलते हैं मार्कशीट, और एक होता है डिग्री उपाधि प्रमाण पत्र। तो यदि आप यूनिवर्सिटी से आपको उपाधि प्रमाण पत्र नहीं मिला है तो आप जाकर पता कर लें और उपाधि प्रमाण पत्र भी ले लें, ये ज़्यादा बेटर है। कई बार यह भी होता है कि जब आपके दस्तावेजों का सत्यापन किया जाता है मार्कशीट वगैरह का या फिर सर्टिफिकेट्स का, तो टेंथ के क्लास में आपका नाम अलग है, कुमार कहीं जुड़ गया है, कहीं कुमार हटा दिए हैं, या फिर कहीं सिंह लिखे हैं, कहीं सिंह हटा दिए हैं।
इस प्रकार की कई विसंगतियां देखने में आती हैं। तो जब आप सत्यापन के लिए जाते हैं, है ना, जब वहाँ जाएंगे साक्षात्कार में के लिए, तो जो बोर्ड है उनके जो अधिकारी हैं वो लोग आपका सर्टिफिकेट का वेरिफिकेशन करते हैं, टेंथ का, ट्वेल्थ का, ग्रेजुएशन का, पीजी का, UGC NET certificate, SET certificate, PhD, मतलब जो भी डिग्री डिप्लोमा आपके पास है। तो यदि आपका नाम अलग-अलग है तो आप नोटरी से क्या शपथ पत्र बनवा लें। नोटरी के पास जाकर सौ रुपये या पचास रुपये जो भी लेते होंगे, उसके स्टाम्प पेपर में आप शपथ पत्र बनवा लें कि ये नाम एक ही व्यक्ति, व्यक्ति का है, मतलब जैसे जो आपने फॉर्म में भरा होगा परीक्षा के फॉर्म में। तो ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। रिटर्न के मार्क्स तो अभी आपको पता नहीं रहता, तो आपको जब रिजल्ट निकल जाता है फाइनली तभी पता होता है, ठीक है ना। तो ये मार्कशीट के मामले में आप ज़रूर ध्यान रखें। मैं आपको बिल्कुल माइन्यूट डिटेल्स बता रहा हूँ, आपको इतनी बारीकी से कोई नहीं बताएगा। तो जो प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस है उसके आधार पर आपको मैं बता रहा हूँ कि यदि नाम में, आपके नाम में, आपके पिता के नाम में या किसी भी प्रकार की विसंगति है तो आप नोटरी से शपथ पत्र बनवाकर जरूर जाएं, तब ताकि आपको वहाँ पर कोई परेशानी ना हो जब लोक सेवा आयोग के अधिकारी आपके प्रमाण पत्रों का भौतिक सत्यापन करेंगे, फिजिकल वेरिफिकेशन करेंगे। इसके बाद तैयारी कैसे करना है, इसके लिए तैयारी तो आपके कपड़े जूते चप्पल से तैयारी शुरू होती है कि क्या पहनना है मुझे उस दिन। <clears throat> तो इसके लिए मैं बता रहा हूँ, देखिए कई बार हमारी आर्थिक परिस्थितियाँ उतनी अच्छी नहीं होती कि हम नए कपड़े या नए जूते खरीदें। तो यदि आपके पास ऐसी कोई परेशानी है तो आपको तनाव लेने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके कपड़े या जूता चप्पल का परीक्षण नहीं है, बल्कि आपके व्यक्तित्व का परीक्षण है। यदि नए खरीदने के लिए आप सक्षम नहीं हैं तो भी आपको तनाव लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। साफ़ सुथरे अच्छे कपड़े पहनकर आप वहाँ पर जा सकते हैं, बशर्ते आपके कपड़े फॉर्मल होने चाहिए, फॉर्मल टाइप के कपड़े आपको पहनने हैं। यदि आप नए कपड़े लेते हैं तो लड़कों के लिए बता देता हूँ मैं, आमतौर पर साक्षात्कार में आप डार्क कलर का पेंट और लाइट कलर का शर्ट, प्राय अधिकांश लोग यही पहनते हैं। डार्क कलर का पेंट होना चाहिए और लाइट कलर का आपका शर्ट होना चाहिए, और ब्लैक बेल्ट और ब्लैक शूज़ ज़्यादा बेटर है, तो ये पहने। और जिस कलर का आपका पेंट है उसी कलर का आपको सॉक्स भी पहनना है, ठीक है ना। और जो शर्ट का कलर है, शर्ट का कलर हमेशा आप लाइट कलर चूज़ करें तो बेहतर है। जैसे लाइट ब्लू है, क्रीम कलर का है, वाइट कलर का है, इस टाइप के आप शर्ट चूज़ करें तो ज़्यादा बेहतर है। आप टाई लगाना चाहते हैं कि नहीं लगाना चाहते हैं <clears throat> यह आपके स्वयं के ऊपर निर्भर करता है कि आप टाई के साथ कितने कंफर्टेबल हैं। यदि आप हैबिचुअल हैं टाई लगाने के, के लिए तो आप टाई लगाएं, और यदि हैबिचुअल नहीं है तो टाई लगाने की किसी प्रकार की ज़रूरत नहीं है। टाई भी आपका फॉर्मल टाइप का होना चाहिए, जिसमें स्ट्रिप्स होते हैं, लाइन होते हैं, डॉटेड या प्रिंटेड टाइप के आपके पास टाई नहीं होना चाहिए, जो शादी वादी या पार्टी वार्टी में आप पहनते हैं तो फॉर्मल टाई आपको पहनना है। लेकिन जैसे ठंड का दिन है, आप कोट पहनकर जा रहे हैं तो आपको टाई पहनना कंपलसरी है, है ना। खाली कोट पहनकर आप साक्षात्कार में ना जाएं।
मतलब आपको कपड़ा ऐसे पहनना है जो फॉर्मल हो और जो आप आप जो उसको पहन कर कंफर्टेबल महसूस करते हैं, ऐसे कपड़े और ऐसे जूते आपको पहनना है। इसके बाद आप क्या है, तुरंत कटिंग ना कराएं। आप हेयर कट करवा लेते हैं तुरंत उसी दिन या फिर एक दिन पहले, तो दो तीन दिन पहले आप हेयर कट वगैरह करवा लें, ठीक है ना, तुरंत ही मत करवाएं। और उसके बाद नए कपड़े या नए जूते पहली बार ना पहने। जैसे आपने खरीद कर रख लिया कि इंटरव्यू के दिन पहनूंगा, नया जूता है नया कपड़ा है, तो उसको दो तीन दिन पहले आप एक दो बार पहनकर आप ट्राई कर लें, ताकि आप उसको पहनकर हैबिचुअल हो जाएं। नए जूते हैं तो पहनने में हैबिचुअल हो जाएंगे, नए कपड़े हैं तो पहनने में कंफर्टेबल। कपड़े ऐसे सिलवाएं जो आपके पहन मतलब कंफर्टेबल हों, ऐसे कपड़े रहने, ठीक है ना। तो कुछ दिन पहले आप पहन लें। कुल मिलाकर कहने का मतलब है कि आप फॉर्मल कपड़ा पहनना है, आरामदेह कपड़ा और जूता पहनना है और साफ़ सुथरा वेल पॉलिश्ड होना चाहिए। जैसा बेल्ट है, जिस कलर का आपका बेल्ट है उसी कलर का आपका शूज़ होना चाहिए और साफ़ सुथरा आपके कपड़े होने चाहिए। जिस कलर का आपका पैंट है उसी कलर का सॉक्स होना चाहिए। तो ये जनरल टाइप की मैं आपको बातें बता दिया हूँ। इसके बाद लड़कियों के मन में भी इच्छा है, जिज्ञासा होगी कि हम लोग क्या पहने, <clears throat> उनके लिए भी बता देता हूँ। गर्ल्स साड़ी या सलवार पहन कर जा सकती हैं, मतलब जिसको कैरी करने में आपको आसानी हो, जिसमें आप कंफर्टेबल हो वो आप पहन सकते हैं। सिंपल सोबर बनकर आपको जाना है। कलर ऐसा होना चाहिए कपड़े का जो जैसे कि लाइट ब्लू कलर है, क्रीम कलर है और लाइट पिंक कलर है, इस टाइप के कपड़े आप पहन पहन कर जा सकते हैं। बहुत ज़्यादा मेकअप करके आपको जाने की ज़रूरत नहीं है, है ना। सिंपल सोबर जितना आप रहें उतना ज़्यादा अच्छा है, है ना। बहुत ज़्यादा सज धज के ब्यूटी पार्लर जाके और अच्छे से होकर आपको जाने की ज़रूरत नहीं है। सिंपल सोबर सहज रहना है, जितना आप कैरी कर सकते हैं वैसा आपको जाना है। सैंडल भी आपको हाई हील का सैंडल पहन कर नहीं जाना है, थोड़ा सा हील हो सकता है या फिर थोड़ा फ्लैट टाइप का आप सैंडल पहन कर आप जा सकते हैं, जो भी आपको अच्छा लगे। मतलब आपको सिंपल और सोबर दिखना है, क्योंकि आप असिस्टेंट प्रोफेसर के इंटरव्यू देने के लिए आप जा रहे हैं तो उसके जो सूटेबल कपड़े हैं उस तरह के आपको कपड़े पहनकर जाना है, है ना। तो लाइट कलर के आप कपड़े पहने और जिसको आप आसानी से कैरी कर सकते हैं, कंफर्टेबल होना चाहिए। जनरली आप जो कॉटन के जो कपड़े होते हैं, साड़ियाँ और सलवार, ये सब थोड़ा ज़्यादा अच्छे समझे जाते हैं, ठीक है ना। <clears throat> तो ये तो हो गया कपड़ों की बात। इसके बारे में बाद में आपको और कुछ पूछना हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर पूछ सकते हैं। यहाँ पर मैंने आपको माइन्यूट डिटेल को कवर किया है। कुछ लोग होंगे जो पहले भी साक्षात्कार दे चुके होंगे, इंटरव्यू में शामिल हो चुके होंगे, और कुछ छात्र ऐसे होंगे जो पहली बार शामिल हो रहे होंगे। तो मैं ए टू जेड आपको शुरू से अंत तक क्या क्या परेशानियाँ आ सकती हैं और डूज एंड डोंट्स, ये सारी बातें आपको बता रहा हूँ, ठीक है ना। इसके बाद आप अपने इंटरव्यू की तैयारी कैसे करेंगे, तो अभी तक आपने देख लिया कि कपड़े क्या पहनना है और क्या इंटरव्यू क्या होता है। अब आपको मैं बता रहा हूँ आपको तैयारी कैसे शुरू करनी है। जैसे आपका रिटर्न का एग्जाम आपका हो जाता है, जैसे आज आप परीक्षा देकर आ गए हैं तो कल से आप अपनी तैयारी चालू करें, वेट न करें रिजल्ट का।
तो सबसे पहले आप अपने बायोडाटा को बहुत अच्छे से तैयार कर लें। आपका जो जीवन वृत्त है कि आप कहाँ के रहने वाले हैं या फिर आपने अपनी स्कूलिंग कहाँ से की और कॉलेज आपने कहाँ से पढ़ा, किस यूनिवर्सिटी से पढ़ा, और ये सारी बातों को आपका अपने बायोडाटा में आपका पूरा कमांड होना चाहिए। किस क्लास में कितना परसेंट है, आपने क्या-क्या सब्जेक्ट पढ़ा है, उस विश्वविद्यालय या फिर उस स्कूल से पढ़े हुए कुछ महानतम लोग हैं, कुछ विश्वविख्यात व्यक्ति हैं, प्रख्यात व्यक्ति हैं, उनके बारे में आपको पता होना चाहिए। कहीं पर आपका परसेंट कम है, कहीं पर आपका परसेंट ज़्यादा है, तो इस बारे में भी आपको पूरा पता होना चाहिए। अपना जो बायोडाटा जो आप भर कर देते हैं उस पर आपका फुल कमांड होना चाहिए, महारत हासिल होना चाहिए और सब चीज़ आपको मुखाग्र होना चाहिए, ठीक है ना। इसके बाद आपको अपने राज्य का सामान्य ज्ञान भी अच्छी तरह से पता होना चाहिए। <clears throat> जिस राज्य से आप शामिल हुए हैं या फिर आप जिस राज्य को बिलोंग करने वाले हैं उसके बारे में आपको पूरी तरह से जानकारी होनी चाहिए, और जिस राज्य की परीक्षा में आप शामिल हुए हैं उस राज्य के बारे में आपको पूरी जानकारी होनी चाहिए। कई बार क्या दूसरे स्टेट के छात्र भी आते हैं परीक्षा देने के लिए हमारे यहाँ आपके राज्य में। इसके बाद जो अगली बात है वह है <clears throat> हायर एजुकेशन से जुड़ी हुई संस्थाएं व पॉलिसीज़, इसके बारे में आपको पता होना चाहिए। उच्च शिक्षा से संबंधित पॉलिसी, जैसे एग्जाम्पल के लिए जैसे रूसा है, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, यह क्या है? RUSA, R U S A, RUSA, राष्ट्रीय उच्चतर शिक्षा अभियान, या department of higher education government of India के अंतर्गत इसको चलाया जा रहा है और यह ministry of human resource development के अंतर्गत काम करता है। तो ये अभियान हो गया। इसके बाद नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, इसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। मतलब मैं आपको बेसिकली ये बता रहा हूँ, जैसे आप राजस्थान के जैसे रहने वाले हैं तो आपका उच्च शिक्षा विभाग के बारे में आपको पूरा पता होना चाहिए कि उच्च शिक्षा के मंत्री कौन हैं, कौन बड़े अधिकारी हैं और क्या-क्या नई योजनाएं चलाई जा रही है। जैसे वहाँ कई कॉलेजों में राष्ट्रीय सेवा योजना या N C C, N S S जैसी कई तो संस्थाएं काम करती हैं। तो इन सब चीज़ों, रेड क्रॉस वगैरह, इन सब के बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, कौन-कौन सी संस्थाएं वहाँ पर काम करती हैं, ठीक है ना। तो ये हो गया। इसके बाद हिंदी साहित्य, हालांकि आपने बहुत ज़्यादा पढ़ा हुआ है, नेट और सेट एग्जाम आपने निकाला है, आपने पीएचडी किया हुआ है, इसके बावजूद भी आप जब साक्षात्कार में शामिल होने जा रहे हैं तो आप एक बार अपने कंटेंट को रिवाइज ज़रूर कर लें, है ना। आप एक बार सरसरी तौर पर पूरे जो रिवीजन जो भी आपने पढ़ा है उसको रिवाइज ज़रूर कर लें। इसके बाद आपकी हॉबी, ये हॉबी की भूमिका, इसके बाद ये जो हॉबी है ना, ये हॉबी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा इसमें। साक्षात्कार के दौरान ये आपका बायोडाटा और ये जो हॉबी है, तो हॉबी के बारे में आपको बहुत अच्छे से तैयारी करनी है। चाहे यहाँ किताब पढ़नी आपकी हॉबी है, या फिर आपकी गार्डनिंग जैसे आपकी हॉबी है, या फिर क्रिकेट खेलना, बैडमिंटन खेलना, फिल्में देखना, गाना गाना, जो भी है। तो इससे संबंधित कौन से प्रमुख व्यक्ति हैं, खेल है तो क्या नियम कानून है, तो ऐसे इन सब चीज़ों को आपको अच्छे से तैयार करना है। तो हॉबीज़ के बारे में आपको अच्छे से तैयार करना है कि क्या-क्या प्रश्न पूछे जा सकते हैं और उसके बारे में आपको पूरी जानकारी <clears throat> होनी चाहिए। इसके बाद जो अगली बात है जो आपको तैयार करनी है वो ये है कि अभी साहित्य के क्षेत्र में अभी हाल में जो पुरस्कार दिए गए हैं, जैसे भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार है हिंदी साहित्य के क्षेत्र में, भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार, साहित्य अकादमी पुरस्कार, व्यास सम्मान, सरस्वती सम्मान, ये कुछ एग्जाम्पल हैं, नोबेल पुरस्कार। तो हिंदी साहित्य के क्षेत्र में जिन विद्वानों को, जिन लेखकों अथवा कवियों को हाल में पुरस्कार दिए गए हैं एक आध दो साल के अंतर्गत, उनकी रचनाओं के बारे में, उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। या फिर आप जिस राज्य से संबंधित हैं उस राज्य के जो प्रख्यात साहित्यकार हैं उनकी रचनाओं के बारे में भी आपको सामान्य से जानकारी होनी चाहिए। तो इसको ज़रूर तैयार कर लें। इसके बाद ये तो कॉमन क्वेश्चन है कि आप सहायक प्राध्यापक क्यों बनना चाहते हैं, आप असिस्टेंट प्रोफेसर या सहायक आचार्य जो भी है आप क्यों बनना चाहते हैं, तो आपके पास एक तर्कसंगत उत्तर होना चाहिए। जैसे बोर्ड आपसे पूछता है कि भाई अभी तो जॉब के बहुत सारे अवसर उपलब्ध हैं, जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बहुत सारे उपलब्ध हैं, तब आप इस क्षेत्र में क्यों आना चाहते हैं, आप सहायक प्राध्यापक क्यों बनना चाहते हैं, तो आपके पास जो भी आपके मन में है वो स्पष्ट आपके पास उत्तर होना चाहिए। इसके बाद होता है करंट अफेयर्स। करंट अफेयर्स भी बहुत महत्वपूर्ण है। आप कंटिन्यू करंट अफेयर्स वगैरह का बुक पढ़ते रहिए। हाल फिलहाल में विशेष रूप से एजुकेशन के क्षेत्र में जो नई नई पॉलिसीज़ या जो नई नई घटनाएं हो रही हैं, जो नई नई बातें हो रही हैं, उनके बारे में आपको, चाहे स्कूल एजुकेशन हो चाहे हायर एजुकेशन हो, उसके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए, ठीक है ना। जैसे समय समय पर सिलेबस में बदलाव होता है या फिर को करिकुलर एक्टिविटीज़ है ना, पाठ्य सहधर्मी क्रियाएं होती हैं जो स्कूल में जो को करिकुलर एक्टिविटीज़ का क्या वैल्यू है, या फिर नई एजुकेशन पॉलिसी का क्या महत्व है, कितना क्या सही है क्या गलत है, मतलब इस टाइप का आपके मतलब तर्कसंगत तरीके से आपको अपनी बात रखना आना चाहिए। तो करंट अफेयर्स विशेष रूप से एजुकेशन के क्षेत्र में जो नई नई घटनाएं, नई नई योजनाएं जो आ रही हैं उनके बारे में आपको जानकारी होनी चाहिए। इसके बाद एक बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न रहता है हिंदी साहित्य के छात्रों के लिए, आपकी प्रिय रचना कौन सी है, आपकी सबसे पसंदीदा रचना कौन सा है, आपके पसंदीदा लेखक कौन है या कवि कौन है, इनके बारे में आपको पूरी तरह से आपको जानकारी होनी चाहिए और आपको अच्छे से उनको तैयार करना है। जैसे मुंशी प्रेमचंद बोलते हैं तो उनकी कौन कौन सी रचनाएं हैं, कौन सी आपको सबसे अच्छी लगती है, तो ये सब आपको पता होना चाहिए। कई बार इंटरव्यू बोर्ड के द्वारा यह भी पूछ दिया जाता है, जैसे कामायनी की प्रथम पंक्ति क्या है, है ना, जयशंकर प्रसाद जी की जो कामायनी है उसकी प्रथम पंक्ति क्या है, या फिर जो गोदान उपन्यास है मुंशी प्रेमचंद का, उसमें पंडित जी को अंत में कितने पैसे दिए गए गोदान के रूप में, तो इस टाइप के क्वेश्चन भी पूछ लिए जाते हैं। वो ये देखना चाहते हैं कि आपने वास्तव में आपके पाठ्यक्रम में जो किताब शामिल है उसके सिलेबस में असिस्टेंट प्रोफेसर के, आपने उसको वास्तव में पढ़ा है कि नहीं, तो इसलिए आपको इसको भी तैयार करना जरूरी है। एक क्वेश्चन यह भी होता है जो प्रायः पूछा जाता है कि यदि आप सफल नहीं हुए तो क्या करेंगे, तो यह भी आपको पता होना चाहिए कि आप यदि इस परीक्षा में आप सफल नहीं होते हैं तो आपके पास दूसरा विकल्प क्या है, आप क्या करेंगे। इसके बाद मैं आपको एक बार और रिपीट कर देता हूँ, आपके बायोडाटा पर आपका बहुत ही ज़बरदस्त कमांड होना चाहिए कि आपने कहाँ से पढ़ाई की, आपके कितना परसेंट हैं, क्या क्या सब्जेक्ट हैं, तो बायोडा बायोडाटा और आपका हॉबी, इन दोनों में आपका कमांड बहुत ही ज़बरदस्त होना चाहिए। इसमें आपको अपने बारे में पूरा पता होना चाहिए, अपने हॉबीज़ के बारे में पूरी अच्छी तरह से तैयारी कर लेनी है। इस बात को आप हमेशा गांठ बांध लीजिए।
इसके बाद अब आपका साक्षात्कार का दिन आ जाता है कि जैसे कल आपका साक्षात्कार है तो आज की रात आप निश्चिंत भाव से सो जाइए, है ना। नौ दस बजे आप आराम से सोएं, कोई टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप रिटर्न एग्जाम देकर वहाँ पर जा रहे हैं, मतलब आप योग्य हैं तभी आप वहाँ साक्षात्कार तक पहुँचे हैं, तो आप निश्चिंत भाव से वहाँ तक चले जाएँ। और जो व्यक्ति असिस्टेंट प्रोफेसर के साक्षात्कार तक पहुँच जाता है इतने सारे बैरियर्स के बावजूद, नेट और सेट निकालने के बाद फिर इस एग्जाम को देकर, तो निश्चित रूप से आप योग्य व्यक्ति हैं, आप अपनी ज़िंदगी में कहीं ना कहीं बहुत अच्छी जगह तो आप रहेंगे ही। तो आप अपने आप को विश्वास दिलाइए कि मैं योग्य व्यक्ति हूँ, इसीलिए मैं इस साक्षात्कार में कल शामिल होने जा रहा हूँ। तो आप तनाव रहित होकर निश्चिंत भाव से सो जाइए और तनाव लेने की आपको ज़रूरत नहीं है। उसके बाद जिस दिन आपका साक्षात्कार है उस दिन आपको क्या करना है, सुबह थोड़ा पाँच बजे तक उठकर आपको क्या करना है, उस दिन का अखबार आप ज़रूर पढ़ें। उस दिन का जो अखबार है, न्यूज़पेपर है हिंदी का, दो तीन अखबार अगर आपके पास आता है या फिर है तो आप उसको ज़रूर पढ़ें, ठीक है ना। तो उस दिन का अखबार आपको ज़रूर पढ़ना है। <clears throat> इसके बाद आपको समय से लगभग एक घंटा पहले आपको अपने साक्षात्कार स्थल पर, वेन्यू पर पहुंच जाना है। आप प्रयास करें कि जितने समय से आपका साक्षात्कार शुरू होने वाला है उससे लगभग एक घंटा पहले आप वहाँ पर पहुँच जाएँ। और यदि संभव हो तो अपने भाई बहन, बड़े या छोटे, या फिर अपने माता पिता जो भी पेरेंट्स हैं या कोई दोस्त है तो उसको लेकर आप ज़रूर जाएँ। तो इससे क्या है, आप कंफर्टेबल और वो रहते हैं, आत्मविश्वास से भरे हुए रहते हैं, कोई आपके साथ में रहता है। फिर भी यदि कोई नहीं भी है तो अब भी आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। इसके बाद जब आप वहाँ पर पहुँचेंगे तो आपको पता चला है कि आपका किसके बोर्ड में आपका साक्षात्कार है, क्योंकि वहाँ पर साक्षात्कार के दो तीन बोर्ड होते हैं, है ना। एक में जैसे बोर्ड के चेयरमैन रहेंगे उसके लोक सेवा आयोग के, और उनमें उनके मेंबर्स बैठते हैं। <clears throat> तो एक तो चेयरमैन हो गया, मेंबर हो गया, तो तीन चार बोर्ड होते हैं उनमें, और उनमें चार पांच हिंदी के विद्वान होते हैं जो कहीं प्रोफेसर वगैरह होते हैं या फिर हिंदी साहित्य के बड़े बड़े विद्वान होते हैं, तो ऐसे विद्वान लोग वहाँ पर <clears throat> होते हैं। तो वो आपको वहाँ पर उनको फेस करना है। इसके बाद यहाँ पर आप मन में आप आत्मविश्वास बनाए रखें और हमेशा ये सोचें कि अब जो भी होगा देखा जाएगा, ज़रा टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। और इस बात की तो बिल्कुल भी आपको चिंता करने की ज़रूरत नहीं है कि आपका चयन होगा कि नहीं होगा। यहाँ पर आपको इस बात में बिल्कुल भी नहीं सोचना है कि मेरा चयन होगा नहीं होगा, क्या होगा। <clears throat> यहाँ पर बस आपको अपने आप को कंफर्टेबल रखना है, आत्मविश्वास से भरा हुआ आपको रखना है। इसके बाद क्या होगा, वहाँ पर आप बैठे रहेंगे, दो बहुत सारे कैंडिडेट रहेंगे, तो चाहे तो आप उनसे बात थोड़ा मोड़ा करें या फिर आप शांत बैठे रहें, जो भी आपकी इच्छा हो। इसके बाद जब आपका नाम पुकारा जाएगा, जब साक्षात्कार के लिए आपको बुलाया जाएगा, तो आप क्या करना है, आपको वहाँ उनके दरवाजे पर जाना है, उनको दस्तक देकर टक टक करके दस्तक देना है आपको। फिर मे आई कम इन सर बोलकर आपको अंदर जाना है। इसके बाद सबको आपको अभिवादन करना है, नमस्कार सर, नमस्कार मैडम करके। और इसके बाद जब तक आपको बैठने के लिए ना बोला जाए, जब तक आपको बैठने के लिए ना बोला जाए तब तक आपको खड़े रहना है। फिर उनमें से कोई मेंबर आपको, कोई सर या मैडम आपको बैठने के लिए बोलते हैं तो धन्यवाद सर या धन्यवाद मैडम कर कर आप वहाँ पर शांति से बैठ जाइए। वहाँ पर एक चेयर रखे रहेगा और वहीं पास में एक टेबल में आपके लिए पानी का गिलास भरा हुआ रखा रहेगा।
कई बार ऐसा होता है कि आपको बहुत ज़्यादा घबराहट महसूस होती है, कुछ लोगों को ऐसे पहली बार फेस कर रहे हैं या फिर उन्होंने फेस नहीं किया है, तो ऐसे वक्त में आपको क्या करना है, उनसे परमिशन लेकर कि क्या मैं पानी पी सकता हूँ, क्या मैं पानी पी सकता हूँ सर या मैडम करके आपको पानी वहाँ पर पी लेना है। पानी पीने के बाद आप निश्चित रूप से आप थोड़ा सा कंफर्टेबल महसूस करेंगे, ठीक है। तो इसको आप अवॉइड नहीं करना है, जिनको घबराहट होती है उनके लिए बता रहा हूँ। और बीच में भी साक्षात्कार के दौरान बीच में भी यदि आपको पानी पीने की आवश्यकता होती है तब बिना पूछे पानी ना पिए, उनसे पूछकर पानी पी सकते हैं, ठीक है। इसके बाद आप अपने आप को सामान्य बना रखें, चुपचाप आप बैठे रहे वहाँ पर। उसके बाद जब आपका साक्षात्कार शुरू होगा तब वह आपके बायोडाटा से चालू होगा। सामान्य रूप से आपके बारे में बातचीत की जाएगी आपके बायोडाटा के आधार पर, तो धीरे धीरे यह फिर प्रक्रिया आगे बढ़ने लगेगी। तो इसके बाद जो सदस्य आपसे प्रश्न पूछते हैं, मतलब बोर्ड के जो मेंबर आपसे प्रश्न पूछते हैं, तो उनसे नज़र मिलाकर आपको उत्तर देना है, लेकिन आपको उनका घूरना नहीं है। बहुत ही विनम्रतापूर्वक आंख से आंख मिलाकर आपको जवाब देना है। और आपका बॉडी लैंग्वेज, जैसे आप उंगलियों को ऐसे ऐसे कर रहे हैं, इधर देख रहे हैं, उधर देख रहे हैं, पैर को कुछ मूवमेंट कर रहे हैं, ऐसा नहीं करना है। बहुत ही शांत भाव से आपको बैठे रहना है और उनके प्रश्नों का आपको जवाब देना है। कोई उल्टा पुल्टा हरकत वहाँ पर आपको नहीं करना है। ये ध्यान में रखें, मैं बिल्कुल माइन्यूट डिटेल बता रहा हूँ। जो साक्षात्कार के दौरान जो होता है अंदर का माहौल आपको बहुत मतलब शांत रहेगा, लेकिन आपको टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। वैसे कुछ मेंबर बहुत अच्छे होते हैं जो आपको पहले कंफर्टेबल करने का प्रयास करते हैं। और चेहरे पर आपको हमेशा स्वाभाविक मुस्कान बनाकर रखना है, मतलब बेहुदा टाइप का नहीं, थोड़ा सा हल्का जैसे स्माइल आपके चेहरे पर हमेशा रहना चाहिए कि मतलब आप सामान्य हैं, आप कोई तनाव नहीं ले रहे हैं। और यदि किसी प्रश्न का उत्तर आपको पता ना हो तो बहुत ही विनम्रतापूर्वक आप कह सकते हैं कि क्षमा चाहता हूँ महोदय, क्षमा चाहता हूँ सर या मैडम, मुझे इसका उत्तर नहीं पता है, या फिर मुझे इसके विषय में अधिक जानकारी नहीं है। आप कंटिन्यू तीन चार प्रश्न का जवाब नहीं दे पाते हैं तब भी घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये आपके ज्ञान का परीक्षण नहीं है बल्कि आपके व्यक्तित्व का परीक्षण है कि आप विषम परिस्थितियों में कितना धैर्य बनाए रखते हैं, ठीक है ना। तो आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जो शिक्षक की जो भूमिका होती है वह एक लीडर, एक नेतृत्वकर्ता की भूमिका होती है, जो कि विषम परिस्थितियों में भी अपना धैर्य बनाकर रखते हैं। तो और इसके बाद जो अगली बात है वह है, कई बार बोर्ड के कई मेंबर आपको प्रोवोक करना चाहेंगे, मतलब आपको उत्तेजित करना चाहेंगे, उल्टा पुल्टा बात बोलेंगे कि मैं तो यह मानता हूँ, आपका क्या मानना है, इस टाइप का। तो आपको उनसे <clears throat> तर्क वितर्क नहीं करना है, जवाब तलब आपको नहीं करना है, तर्क वितर्क नहीं करना है, विवाद में नहीं पड़ना है, मतलब शांत भाव से, विनम्र भाव से अपनी बात रखनी है। ज़्यादा ओवर कॉन्फिडेंस का परिचय नहीं देना है और किसी चीज़ के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी हो तब भी आपको अप-, अपनी एक्सपर्टीज़ दिखाने की ज़रूरत वहाँ पर नहीं है। बहुत ज़्यादा आपको अपनी विशेषज्ञता दिखाने की ज़रूरत नहीं है कि मुझे इसके बारे में बहुत जानकारी है या मैं आपसे ज़्यादा जानता हूँ। यदि आप उनसे किसी बात से असहमत हैं तभी बहुत ही विनम्रतापूर्वक आप कह सकते हैं कि क्षमा चाहता हूँ सर, मैं आपसे सहमत नहीं हूँ या मैं आपसे असहमत हूँ, जो भी है बहुत ही विनम्रतापूर्वक आपको अपनी बात रखनी है। ये हमेशा ध्यान में रखें।
सहज सरल रहना, विनम्रता बनाए रखना, चेहरे पर थोड़ा सा मुस्कुराहट बनाए रखना और बहुत ही सामान्य बने रहना यहाँ पर बहुत ज़्यादा ज़रूरी और प्रभावी होता है। तो अत्यधिक आत्मविश्वास का या फिर इन्फीरियरिटी कॉम्प्लेक्स का, निगेटिविटी का आपको परिचय नहीं देना है। इसके बाद अगली बात है, जो पूछा जाए उसी का उत्तर दें, अनावश्यक लंबा ना खींचें अपने उत्तर को। यदि आपको जो प्रश्न पूछा जा रहा है, जिस सदस्य ने प्रश्न पूछा है, उनको बहुत ही शांति के साथ, विनम्रता के साथ आप जो पूछा गया है उसी का उत्तर दें। और बहुत ज़्यादा आप, आपको बहुत ज़्यादा जानकारी है, भले ही भले ही आप किसी विषय के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी है, लेकिन आपको बहुत ज़्यादा लंबा आप अपने उत्तर को नहीं खींचना है, क्योंकि जैसे आप उत्तर देंगे उत्तर से फिर प्रश्न बनता है। साक्षात्कार की एक जो मूल भावना है वह यह है कि जो आप उत्तर देंगे उसी से आपका अगला नया प्रश्न प्रायः पैदा होता है, आपके उत्तर में से नया प्रश्न पैदा होता है, ये ध्यान में रखिएगा। तो अनावश्यक रूप से आपको लंबा खींचने का प्रयास नहीं करना है, जितना पूछें उतना बता दीजिए, उसके बाद पूछते हैं तो उनकी इच्छा है। इसके बाद साक्षात्कार जब समाप्त हो जाएगा तो आपको बता दिया जाएगा धन्यवाद, अब आप जा सकते हैं। उनमें से कोई मेंबर आपको बोलेंगे कि बहुत बहुत धन्यवाद, अब आप जा सकते हैं, तो आपको धन्यवाद देना है, है ना, आप सबको बहुत बहुत धन्यवाद करके धन्यवाद देना है। उसके बाद आप धीरे से दरवाज़ा खोलकर बाहर आएंगे और बाहर आते समय आपको यह ध्यान में रखना है कि आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है। बहुत ही शालीनता के साथ धीरे से आपको दरवाज़ा खोलना है, दरवाज़ा को बंद कर देना है, लेकिन आपको पीछे मुड़कर नहीं देखना है, तो ये ध्यान में रखें। और यदि आप इन सब बातों को आप पालन करते हैं जो जो मैं आपको बताया हूँ, क्योंकि मेरे प्रैक्टिकल एक्सपीरियंस से मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसा वहाँ पर होता है, कैसा वहाँ पर माहौल होता है, तो निश्चित रूप से आप लोगों के लिए यह लाभदायक होगा। तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख कर जरूर बताएं कि यह आज का मेरा यह लेक्चर आप लोगों को कैसा लगा और कितना आप लोगों के लिए फ़ायदेमंद है। और यदि आप सफल हो जाते हैं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट लिख कर जरूर बताएं कि आज का यह मेरा लेक्चर कितना आप लोगों को लाभ पहुंचाया, ताकि दूसरे बाकी छात्र भी इससे ज़्यादा इससे लाभान्वित होंगे। आप अपने मित्रों के साथ मेरा यह लेक्चर अधिक से अधिक शेयर करें ताकि वह किसी भी प्रकार के साक्षात्कार में शामिल होने जा रहे हैं तो सबके लिए सामान्य रूप से यह उपयोगी है, चाहे उनका विषय कोई भी हो, तो उनके साथ भी इसे शेयर करें। कमेंट बॉक्स में कमेंट लिखकर जरूर बताएं कि मेरा आज का यह एपिसोड आप लोगों को कैसा लगा। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं, आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आप सबको मेरी ढेर सारी शुभकामनाएं और आप सब सफल होकर मेरे चैनल में कमेंट जरूर लिखें कि हम सफल हो गए हैं। धन्यवाद।